आज सिर्फ kalmi saag से बनाएंगे एक टेस्टी लंच। पहले इसे धो के पत्ते अलग करके चॉप कर लो, फिर ग्रीन चिलीज और प्याज टुकड़ा टुकड़ा काट लेंगे। अब गरम तेल में डालो काला जीरा, लहसुन, हरी मिर्च और प्याज। फिर मीडियम फ्लेम में पकाओ जब तक गोल्डन कलर का ना हो जाए। अब kalmi saag डालेंगे, इसे Chinese spinach भी कहते हैं। एक चम्मच नमक डाल के पकाएंगे, फिर फ्लेम लो करके 10 मिनट ढक देंगे। अब पानी डाल के थोड़ा और कुक करेंगे। इसे रोटी, राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो। बहुत हेल्दी एंड टेस्टी लंच है।